Hello everyone, myself USHA MUTHA, lecturer C D D M G W P C Jodhpur. आज मैं सी डी एक सौ अट्ठाईस, दो सौ पाँच, तीन सौ पाँच, C D first year, second year, third year में पढ़ाए जाने वाले विषय Fashion Illustration के बारे में चर्चा करूँगी। फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स करने वाले विद्यार्थियों के लिए basic elements of fashion illustration क्या है, इसकी जानकारी होना आवश्यक है। Fashion Illustration fashion communicate करने का एक तरीका है जो ड्राइंग व पेंटिंग के माध्यम से उत्पन्न होता है। Fashion Illustration के माध्यम से वस्त्र की बुनावट को दर्शाया जाता है तथा परिधान को एक गैमलर रूप देकर शीट के ऊपर उभारा जाता है। यह यह एक फैशन डिज़ाइनर की कला को दर्शाता है। Fashion Illustration लगभग 500 साल पुराना है। उस समय भी परिधानों को चित्रित करके समझाया जाता था। Fashion Illustration के माध्यम से हम कलरफुल तथा स्टाइलिश डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। Fashion Illustration का प्रयोग डिज़ाइनर स्वयं के लिए तथा बिजनेस के लिए भी इसका उपयोग करता है। डिज़ाइनर अपने आइडिया को कपड़े के माध्यम से परिधान तैयार करने तक इसका यूज़ करता है। Fashion स्केच क्रिएटिव तथा सुंदर परिधान बनाने का पहला स्टेप है। इसमें हम आउटलाइन के माध्यम से ड्रेस का आकार बनाया, बनाते हैं। उसके बाद उस ड्रेस पर सजावट क्या करनी है, उस पर पॉकेट कैसे लगाने हैं, योक लगाना है या नहीं, उस पर टक्स डालने हैं या नहीं, प्लीट्स, रफल्स, गैदर्स डालने हैं या नहीं, उसका कलर कॉम्बिनेशन कैसा होगा, उसके साथ कैसी एसेसरी प्रयोग में की जाएगी, उसके साथ एसेसरी बनानी है या नहीं, इन सभी बातों की जानकारी हम Fashion Illustration के माध्यम से लेते हैं। Fashion Illustration के माध्यम से हम विभिन्न शरीर आकृतियों के परिधानों के स्केच बनाकर देख सकते हैं। उनकी शरीर आकृति के हिसाब से हम परिधान का डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। आज के समय में एक फैशन इलस्ट्रेटर की फैशन इंडस्ट्रीज़ में बहुत डिमांड है। उसके बिना फैशन इंडस्ट्रीज़ में काम संभव नहीं है। अतः फैशन डिज़ाइनिंग करने से पहले, सीखने से पहले हमें Fashion Illustration के बारे में जानना और उसमें कौन-कौन से टूल्स काम में लिए जाते हैं उसके बारे में जानना आवश्यक है।
Tools of fashion illustration. Fashion illustration में हमें कौन-कौन सी मुख्य टूल्स हैं जिनके बिना हम ड्राइंग नहीं कर सकते हैं, उनकी जानकारी लेना भी आवश्यक है। जैसे सबसे पहले हमारे पास में पेंसिल होनी चाहिए। Pencil H B, two B, four B, six B, eight B अलग अलग साइज़ की पेंसिल्स होनी चाहिए जिनसे हम चित्र बना सकते हों। फैशन स्केच बुक हमारे पास होनी चाहिए, वो ए फोर साइज़ में, ए थ्री साइज़ में, ए फाइव साइज़ में भी हमारे पास हो सकती है। फिर हमारे पास बॉन्ड पेपर होना चाहिए जो हाई क्वालिटी का पेपर हो, जिसके ऊपर हम ड्राइंग अच्छे से कर सकते हो। कुछ हमारे पास हैंडमेड पेपर होने चाहिए, रफ टेक्सचर वाले पेपर होने चाहिए जिनके माध्यम से हम डिज़ाइन के टेक्सचर्स को निकाल सकते हो। पेस्टल कलर्स हमारे पास होने चाहिए, pencil colours, water colour, poster colour हमारे पास होने चाहिए जिनके माध्यम से हम ड्रेस में कलर बनाकर डिज़ाइन देख सकते हैं। फिर फ्लैट टिप मार्कर पेन होना चाहिए या बॉल पेन होना चाहिए। फिर scale, French curve, tracing papers और इरेजर, ये सभी टूल्स हमारे पास होंगे तभी हम एक डिज़ाइन को पेपर पर बहुत अच्छे से बनाकर देख सकते हैं। फैशन ड्राइंग हम विभिन्न प्रकार से शीट पर बनाकर देख सकते हैं, जैसे फ्लैट स्केच। फ्लैट स्केच के अंदर हम जो परिधान की आउटलाइन बनाते हैं वो ब्लैक पेन या पेंसिल से बनाते हैं, वो लाइंस टू डायमेंशनल होती है। इस फ्लैट स्केच में किसी भी प्रकार की ड्रेप या फोल्ड नहीं बना हुआ होता है। ये फ्लैट स्केच अधिकतर सॉफ्टवेयर के द्वारा जब ड्रेस बनाई जाती है उसमें बहुत मदद करते हैं। फिर है टैग स्केच। ये स्केच फ्लैट स्केच जैसे ही होते हैं, परंतु इसमें हम जो परिधान बना रहे हैं उसकी नेकलाइन, उसकी स्लीव्स, पॉकेट्स, गैदर्स, इन सभी के बारे में लिख कर बताया हुआ होता है, जिससे हमें ड्रेस के बारे में पता चल जाता है कि इसमें कहाँ कहाँ पर हमें क्या-क्या डिज़ाइनिंग देनी है। फिर है स्पेसिफिकेशन स्केच। ये वो स्केच होते हैं जिसमें परिधान को स्पेसिफाई किया हुआ होता है, जिस परिधान को हम हम बना रहे हैं उसमें कैसा फैब्रिक यूज होगा, उसमें कैसे ट्रिम्स यूज होंगे, उसकी क्या कॉस्ट आएगी, उसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस क्या होगा, ये सारी स्पेसिफिकेशन उसके अंदर लिखी हुई होती है। फिर आता है वर्किंग ड्राइंग। वर्किंग ड्राइंग वो पैटर्न होते हैं जिसमें डिज़ाइन बनाया गया है, उसमें फैब्रिक के स्वैचेज, उसके फास्टनर्स, उसके साथ में उसकी सारी डिटेल्स लिखी हुई होती है, जिससे पैटर्न मार्कर को सारी इंफॉर्मेशन होती है कि ये डिज़ाइन कट और स्टिच करके कैसे तैयार करना है। फिर है प्रेजेंटेशन ड्राइंग। यह डिज़ाइनर अपने क्लाइंट या प्रोड्यूसर को प्रेजेंट करने के लिए तैयार करता है। ये फाइनल फैशन ड्राइंग होती है। इसके अंदर सब कुछ इंक्लूडेड होता है, जिससे कि क्लाइंट को डिज़ाइन के बारे में, उसमें लगने वाली एसेसरी, उसकी फैब्रिक और उसके टेक्सचर्स की पूरी जानकारी मिल जाती है। प्रेजेंटेशन ड्राइंग हम हैंड और सॉफ्टवेयर के माध्यम से भी तैयार कर सकते हैं। फैशन क्रोकीज़, यह वो माध्यम होता है जिसमें फिगरेटिव फैशन टेम्पलेट कटे हुए होते हैं और उनके माध्यम से हम डिज़ाइन और गारमेंट को ट्रेस करके तैयार कर सकते हैं। इस प्रकार से फैशन डिज़ाइनिंग करने सीखने से पहले हमें फैशन के एलिमेंट्स के बारे में, उसके टूल्स के बारे में और कितने प्रकार से हम उसकी ड्राइंग करके शीट पर अपने विचारों को उत्पन्न कर सकते हैं, उसके बारे में हमें जानकारी होना आवश्यक है। और इस प्रकार हमने इस ई लेक्चर में देखा कि एक अच्छा डिज़ाइनर बनने के लिए Fashion Illustration की जानकारी होना हमें आवश्यक है। धन्यवाद।